कॉंग्रिस की अंत्रीम अध्यक सोन्या गांधी की स्पीजी सुरक्षा हटाए जाने को लेकर देश भर में पार्टी कारे करता और वरिष्ट नेता पर दर्शन कर इस पैसले को लेकर सरकार का विरोध कर रहे हैं वही अब पंजाब के एक विधायक ने इसका विरोध दर्श करवाते हुए चोकाने वाला भयान दिया है पंजाब कॉंग्रस के विधायक और प्रवक्ता प्रमिंदर सिंग पिंकी ने सोनीया गांधी की स्पीज सुरक्षा हटाए जाने को लेकर कहा कि उनकी सुरक्षा के लि इंद्रा गांधी और राजीव गांधी ने देश के लिए बलिदान दिया है इसी कारण से गांधी परिवार को स्पीजी सुरक्षा मिली हुई थी कोई भी विदायक यदी अपने नेता या पार्टी अधक्स को सुरक्षा देता है तो हमें इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी साथ ही उन्होंने कहा कि देश के सभी विदायक कोउंग्रेस के विदायकों के जैसे नहीं है गोरतलब है कि 8 नवंबर को केंदर सरकार ने सोन्या गांधी राहूल गांधी और प्रेंका गांधी की स्पीज सुरक्षा हटाने का नीने लिया था हाला कि यह बताया गया था कि उनकी सुरक्षा से किसी भी तरह का कोई समझोता नहीं किया जाएगा और गांधी परिवार को जैड प्लस सुरक्षा दी जाएगी सरकारी सुत्रों के मुताबिक केंदर सरकार ने सभी एजन्सियों की ओर से मिले थ्रेट इन्पूच का आंकल अन करने के बाद यह फैसला लिया है बता दे की परधान मंतरी नरेंदर मोदी के अलावा कॉंगर्स की कारेकारी अध्यक्स सोन्या गांधी पूर्व अध्यक्स राहूल गांधी और महा सची प्रेंका गांधी को स्पीजी सुरक्षा दी जाती है ने देश दी एकता ते खंटा नो कठा रहा है तो इसकार के अगर सानु भी जाना पर जरूर जा मांगे एक छोटी मान सिकता दा जड़ा ना ओं मिनिस्टर ने और प्राइम मिनिस्टर ने जड़ावा ओं दखाया वा कि हे दी बगैर किसे गलतों सुरक्षा दनाल खलवाड करना मैं समय दा कुछ जंगी गालनी है कि इस करके मैं फिर बार बार करना चाहना है कि अगर काल नू उस परवार नू कुछ होंदा है तो ओधा जुम्मे वरी जड़ी हैगी सेंटर गॉर्मेट होएगी स्पीजी दी कोई गालनी है सारे हर बाक को अपने परवार ना जुड़यां कांधी फैमिली नाला गॉंग्रस पार्टी एक परवारा लोड पाई जदों भी सार्थी लोड़ी जबी बांक्वेट्स लाए हैं ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवार